हे गाइस, तो कैसे हैं आप सब लोग? सो I hope आप सभी लोग बढ़िया होंगे और मज़े में होंगे। तो naggar village के पॉपुलर टूरिस्ट डेस्टिनेशन देखने के बाद आज हम जा रहे हैं naggar village के मंदिरों को एक्सप्लोर करने के लिए। तो अगर आप लोगों ने naggar के टूरिस्ट डेस्टिनेशन नहीं देखे हैं तो मैंने उन पर दो डिटेल वीडियो बनाई है, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग जाके चेक कर सकते हैं। तो चलिए अभी सबसे पहले चलते हैं हिमाचल के प्रमुख प्रसिद्ध मंदिरों में से एक बाला त्रिपुरा सुंदरी मंदिर में। तो मंदिर में एंटर करते ही आप गणेश जी की लकड़ी की प्रतिमा देख सकते हैं जो कि गेट के ऊपर बना रखी है। और इसके बाद जैसे ही आप मंदिर में एंटर होंगे आप लोगों को वुडन आर्ट और स्टोन आर्ट का बहुत ही बढ़िया नज़ारा देखने के लिए मिलेगा मंदिर के अंदर। तो ये देख सकते हैं आप लोग मंदिर का फ्रंट जो कि पगोड़ा आर्किटेक्चर में बना हुआ है, जिसमें कि देवदार के पेड़ और पत्थरों का यूज करके किसी बिल्डिंग को बनाया जाता है। और ये मंदिर देखने में आप लोगों को ऐसा लगेगा कि आप मनाली के फेमस हिडिंबन टेम्पल की छाप देख रहे हैं। और यहाँ पे आपको tripura sundari माता के अलावा ब्रह्मा जी, विष्णु जी, गणेश जी, शिव पार्वती और लक्ष्मी जी की मूर्तियाँ भी देखने के लिए मिलेंगी। ये देख ही सकते हैं आप लोग, बहुत ही बढ़िया वुडन आर्ट हो रखी है यहाँ पे। यह है मंदिर का बैक व्यू। तो पौराणिक मान्यताओं के अनुसार माना जाता है कि इस मंदिर को राजा यशोदा पाल ने बनवाया था, लेकिन एक और मान्यता के अनुसार माना जाता है कि जब देवी tripura sundari ने मकड़ी रूप धारण किया था उसके बाद इस मंदिर को बनाया था। naggar village के लोग इस टेम्पल को अपना इष्ट देव मानते हैं और हर साल यहाँ पे लगभग मई के महीने में 7 दिन का मेला भी लगता है, जिसमें दूर दूर से लोग आते हैं इस मेले को देखने के लिए। तो ये मंदिर naggar कैसल और रॉरिक मेमोरियल ट्रस्ट के बीच में पड़ता है। तो अगर आप मनाली से naggar कैसल आ रहे हैं तो आप आसानी से यहाँ पे पहुँच सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं हम यहाँ के एक लोकल से जो कि इस मंदिर के शायद पुजारी हैं।
किस देवी जी का मंदिर है आप बता सकते हैं?
नहीं,
किस देवी जी का मंदिर है, कौन सी देवी जी है?
बाला tripura sundari.
बाला tripura sundari.
बाला tripura sundari
कितना पुराना मंदिर होगा ये?
400-500 साल
400-500 साल पुराना है।
500 साल पुराना।
लकड़ी और पत्थर का बना हुआ है।
यहाँ मेला भी होता है?
मेला होता है, 7 दिन होता है।
कब?
हो गया 18 मई को से शुरू होता है, 24 मई तक।
अच्छा,
अच्छा, 18 से 24 मई।
साड़ी मेला बोलते हैं, naggar साड़ी।
नगर,
naggar साड़ी।
हाँ, 3-4 मेले बड़े होते हैं यहाँ डुंगरी।
ये नगर का मेन मंदिर है मतलब।
हाँ, नगर का और बहुत है मंदिर।
और भी मंदिर है ना यहाँ पे?
ये राजधानी थी ना कुल्लू की।
नाम क्या है?
अच्छा।
हाँ, पहले राजधानी थी।
अरे ये जो ऊपर है ना कैसल, ये राजा का पहले ऊपर होते थे
हाँ, अच्छा।
वहाँ पर।
जला दिया उनको, मार दिया राजा को।
राजा को
किसने?
फिर वहाँ से महल आया, फिर यहाँ आया।
अंग्रेजों ने? किसने जला दिया? अंग्रेजों ने?
पहले के राजे होते थे ना,
अच्छा, आपस में लड़ाई में।
लड़ाई लड़ाई होती है।
लड़ाई नहीं, पब्लिक को तंग करते थे, बीच में निकल जाता है कोई, उन्होंने कर दिया कल्याण उनका।
अच्छा, पब्लिक ने
ऊपर बैठा हुआ मंदिर, जहाँ पुराना महल था ना,
पहले।
हम्म।
वहाँ ठा हुआ मंदिर, कृष्ण टेम्पल।
अच्छा
अच्छा, मंदिर ऊपर है अभी भी है कोई?
हाँ है, बहुत अच्छी जगह है।
कहाँ है रास्ता, कहाँ से?
अच्छा
हाँ, यहाँ से ये जो रास्ता है ना,
जी।
ये ऊपर को रास्ता जाता है। यहाँ से जाना ऊपर थोड़ा 2-1 किलोमीटर ऊपर से है, एक रास्ता जाता है ऐसे ऐसे नहीं जाना, इधर को आना है।
अच्छा, सीधे जो चला जाता है, उधर जो सीधे चला जाता है।
हाँ, ये जो सीधा रोड है ऐसे घूम घूम के है ना।
अच्छा अच्छा। हम्म।
फिर एक जाता है ऊपर गांव को, गांव को नहीं जाना आपने, जाना इधर को। एक जंगल को जाता है, इधर को आना।
मंदिर का नाम क्या है, किसी से पूछना हो तो?
Krishna temple,
Krishna temple. और इस वाले मंदिर का क्या नाम है?
ये बाला त्रिपुरा सुंदरी,
बाला tripura sundari देवी।
बाला tripura sundari. और है यहाँ का जीड़ी में बाबा फुहारी जी का मंदिर है।
अच्छा।
बाबा फुहारी जानते हैं? नहीं जानते।
हम्म,
<laughs> बाबा फुहारी काली का है, कलाशन नीचे, बहुत नीचे है।
अच्छा नीचे।
फिर यहाँ शंकर गौरी शंकर का मंदिर है, बहुत मंदिर है यहाँ।
हम्म। तो ये naggar कैसल बाद में बना है, पहले ऊपर था?
हाँ, पहले ऊपर था ठवा, जहाँ कृष्णा टेम्पल है।
कृष्णा टेम्पल के पास वहाँ राजा वगैरह रहते थे।
हाँ, फिर यहाँ पर मंदिर ये बना है, उसके साथ ही विष्णु मंदिर है, देखा आपने?
नहीं,
कैसल के साथ ही नीचे वहाँ
हम कैसल के नीचे नहीं गए, उधर इधर तक कैसल तक ही आए थे अंदर इधर।
अच्छा, उस साइड होगा।
कैसल से नीचे जब यहाँ से जाएंगे ना, ये जो माता का ये है ना बड़ा बना है मकान, वह भंडार बोलते हैं हम, जहाँ सोना चांदी वगैरह, उसके साथ ही अगली तरफ विष्णु मंदिर टेम्पल।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
अच्छा अच्छा।
अभी वहीं तो जा रहे हैं, हम नीचे ही जा रहे हैं।
हाँ,
ठीक है,
ठीक है जी, धन्यवाद आपका।
धन्यवाद, thank you.
कहाँ से आप?
हम हैं यूपी उत्तराखंड से।
अच्छा, उत्तराखंड। उत्तराखंड है।
तो जैसा कि आप लोगों ने सुना, इन्होंने हमें बताया इस मंदिर के बारे में और यहाँ के आसपास और कौन कौन से मंदिर हैं उसके बारे में। तो अब हम नेक्स्ट जा रहे हैं gauri shankar temple, और रास्ते में हमें बहुत ही बढ़िया naggar village का नज़ारा देखने के लिए मिला। gauri shankar temple के सामने ही आपको एक छोटा सा बहुत एंशिएंट और बहुत सुंदर टेम्पल देखने के लिए मिलेगा, जो कि आप देख सकते हैं ये।
तो naggar कैसल से लगभग 10 से 15 मिनट की वॉक करके आप पहुंच सकते हैं gauri shankar temple. माना जाता है कि इस टेम्पल को 12वीं शताब्दी में बनाया गया था, जो कि भगवान शिव को समर्पित है। मंदिर में एंटर करते ही आप लोग देख सकते हैं नंदी की प्रतिमा भी। ये मंदिर टोटली पत्थरों से बनाया गया है और पत्थरों पे आप लोग बहुत ही बढ़िया स्टोन आर्ट को देख सकते हैं। त्रियंग योजना से निर्मित इस मंदिर में माता गौरी और भगवान शंकर की प्रतिमा को आप लोग देख सकते हैं। इस मंदिर को आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा राष्ट्रीय संरक्षित स्मारक घोषित कर दिया गया है। तो ये देख सकते हैं आप लोग, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का बोर्ड लगा हुआ है यहाँ पे। तो gauri shankar temple के बाद अब हम लोग जा रहे हैं मुरलीधर कृष्ण टेम्पल में। तो naggar कैसल और रोरिक मेमोरियल ट्रस्ट के बीच में कृष्ण टेम्पल का रास्ता जाता है। तो naggar village से ऊपर के लिए ये रोड जाती है थावा विलेज के लिए, वहीं पर कृष्ण टेम्पल बना हुआ है। ये किसी ने यहाँ पे मास्क अपना पेड़ पे डाल दिया है, तो गाइस प्लीज़ ऐसा मत किया करिए। आप मास्क लाए हैं और आपको फेंकना है तो आप जेब में रख के उसको डस्टबिन में भी फेंक सकते हैं। तो कृष्ण टेम्पल पहुंचने के लिए या तो आप यूज़ कर सकते हैं गाड़ी, या फिर आप लगभग आधा घंटे का ट्रैक भी कर सकते हैं। तो क्योंकि हम लोग वॉक कर रहे हैं इसलिए हम ट्रैक कर रहे हैं अभी, और ट्रैक करके ही ऊपर कृष्ण टेम्पल पहुंचेंगे। चलिए तो चलते हैं, ट्रैक करते हैं। एक छोटा सा ट्रैक भी हो जाएगा हमारा naggar village में। तो देख ही सकते हैं आप लोग, ट्रैक बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं है। लेकिन हाँ, जो लोग शहर में रहते हैं, जो सिटी में रहते हैं, उनके लिए तो डिफ़िकल्ट होगा, क्योंकि हम लोगों की भी सांसें फूलने लगी हैं इस छोटे से ट्रैक पे ही। और ट्रैक में आप चारों तरफ देख सकते हैं पूरी ग्रीनरी ग्रीनरी है, बहुत बढ़िया यहाँ से नज़ारा है। तो चलिए जल्दी से पहुँचते हैं अब टेम्पल में।
तो ये आप सामने देख सकते हैं krishna temple. यहाँ पे मंदिर के पीछे एक रथ भी रखा है जिसको naggar village में दशहरे के टाइम पे खींचा जाता है। तो रथ आप देख ही सकते हैं टोटली वुडन का बना रखा है और कहते हैं कि जितना ये मंदिर पुराना है उतना ही ये रथ भी पुराना है। तो चलिए चलते हैं मंदिर के अंदर और जानते हैं मंदिर के और भी रहस्यमय चीज़ों को। सबसे पहले जूते उतारते हैं, जो कि हम हर धार्मिक स्थान में करते ही हैं। तो चलिए प्रसाद ले लेते हैं और टीका लगवा लेते हैं, पंडित जी आ रहे हैं। तो ये सामने आप देख सकते हैं भगवान कृष्ण की मूर्ति को। यहाँ पे भगवान कृष्ण के साथ साथ माता राधा, गरुण और लक्ष्मी नारायण जी की मूर्ति भी स्थापित की गई है। तो यहाँ पे हमें मंदिर के पंडित जी ने बताया, जो कि यहाँ पे 1952 से रह रहे हैं, कि ये मंदिर 5000 साल पुराना है, जिसका निर्माण खुद पांडवों ने किया था श्री कृष्ण के कहने पे। तो मंदिर का कुछ भाग 1905 के अर्थक्वेक में टूट गया था, जिसको दोबारा बनाया गया है, जो कि आगे का पार्ट आप देख सकते हैं। और पीछे का पार्ट बहुत ही ज़्यादा पुराना है, जो कि मैंने आपको बताया लगभग 5000 साल पुराना। तो ये देख सकते हैं आप, टोटली पत्थर का बना हुआ है, जिसमें कि स्टोन आर्ट हो रखी है बहुत बढ़िया। विलेज के आसपास आपको और भी बहुत सारे टेम्पल्स देखने के लिए मिलेंगे, जैसे कि Jagati Patt Temple, जो कि मैंने naggar कैसल वाली वीडियो में दिखाया है, Chamunda Mata Devi temple, Sheetla Mata temple, Jiri temple, Pulak temple. तो आप लोग टाइम के अकॉर्डिंग इन डिफरेंट टेम्पल्स में भी जा सकते हैं।
और इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड, और मिलते हैं नेक्स्ट naggar की वीडियो में।